Hello everybody, welcome to ARHAAN ENTERTAINMENT. तो अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई इस पर्टिकुलर मूवी का रिव्यू करने के लिए तुमको इतना टाइम क्यों लग गया। तो सीधी सी बात ये बोलूँ कि ऐसी मूवी देखने के बाद दो ही चीज हो सकती है, या तो बंदा कोमा में जा सकता है या तो बंदे की मौत हो सकती है। और फिर भी अगर आपकी नसीब अच्छी हो, अगर आप लोग इन दोनों ही चीजों से बच गए तो उसके बाद भी अगर आप लोग हिम्मत करके कोई वीडियो बना रहे हो इस पर्टिकुलर मूवी का, तो आप पुरुष नहीं महापुरुष हो। <laughs> Hello everybody, welcome to ARHAAN ENTERTAINMENT. बात करेंगे Bhuj pride of India movie की ओवरऑल लेंथ 1 our 53 minutes की, और ये आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देखने को मिलेगी। शाम को इस पर्टिकुलर मूवी का नोटिफिकेशन आ गया था कि इट्स now streaming. भाई मैं बहुत खुश हो गया कि यार 7:30 बजे से पहले ये मूवी रिलीज हो गई। फट से भाई मैंने ऑन द स्पॉट क्लिक किया, मूवी देखना स्टार्ट किया। और मूवी के स्टार्ट में ही पाकिस्तानी आर्मी ने हमारे Bhuj के एयरबेस पर हमला कर दिया, धड़ाधड़ धड़ाधड़। और उस हमले के बीच में Ajay Devgn की एंट्री होती है। और सीरियसली उस वक्त Ajay Devgn की एंट्री ऐसी हुई, मुझे लगा कि यार कोई साइड एक्टर है, वो भाग रहा है, बचकर निकल रहा है। जैसे ही कैमरा घुमा देखा तो अरे ये तो Ajay Devgn है। मतलब Ajay Devgn की अब तक की सबसे वर्स्ट एंट्री अगर किसी मूवी में होगी तो भाई वो यही मूवी है। ऐसा लगता ही नहीं कि हीरो की एंट्री हुई, लगता है कोई साइड एक्टर भाग रहा है बच के। और भाई फिर उसके बाद वो जीप में बैठते हो, जीप ऐसा चला रहे हैं, ऐसा लग रहा है जीप वो चला भी नहीं रहा, जगह पे गाड़ी खड़ी है, बस वो स्टेयरिंग हिला रहे हैं। फिर उसके बाद जो भी चीजें होती है वो तो आप लोग मूवी देख लोगे। मूवी की कहानी सिंपल सी ये है कि 1971 में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान हुआ था। और पाकिस्तान ने ये क्यों किया था, क्योंकि पाकिस्तान चाहते थे कि जो ईस्ट पाकिस्तान है, जो आज बांग्लादेश है, वो पहले ईस्ट पाकिस्तान था, तो उनको किसी भी तरह से ईस्ट पाकिस्तान खाली करवाना था पाकिस्तान वालों को। तो इसलिए वो लोगों ने Bhuj के एयरबेस पर हमला किया, क्योंकि पाकिस्तान वाले हमारे इंडिया के जो गुजरात का Bhuj है उसको अगर अपने कब्जे में ले लेते तो उसके बदले वो लोग इंडिया वालों से नेगोशिएट कर सकते। तो ऐसे में स्क्वाड्रन लीडर विजय कार्निक यानी कि Ajay Devgn किस तरीके से पाकिस्तान आर्मी को धूल चटाते हैं, ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। मूवी के स्टार्टिंग के हाफ एन आवर आपको ये समझ में नहीं आएगा कि यार मूवी में चल क्या रहा है, कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन हो रहा है, कैरेक्टर्स क्या कर रहे हैं वो बता रहा है, लेकिन आपके माइंड में कंफ्यूजन चलेगी कि भाई ये कैरेक्टर कहाँ से आ गया, ये क्यों आ गया, ये कर क्या रहा है। नोरा फतेही के कैरेक्टर, संजू बाबा का कैरेक्टर। और संजू बाबा के कैरेक्टर के बारे में एक चीज बता दूं कि स्टार्टिंग के आधे घंटे में बाबा का एक्सप्रेशन ऐसा है, वो एक्सप्रेशन देखकर ऐसा लग रहा है कि बाबा उस वक्त सोच रहे होंगे कि भाई मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं हूँ क्यों इस मूवी में। और हद तो तब हो जाती कि बाबा के सामने नोरा फतेही है, और उस वक्त बाबा के मन में क्या चल रहा होगा मालूम, बेबी ये सब तुम मत करो, तुम वही चीज करो जो तुम बहुत अच्छा करती हो, मतलब डांस तुम बहुत अच्छा करती हो, कुछ और मत सोच लेना। सीरियसली यार नोरा फतेही को इस तरह का रोल दिया जो उसने सिर्फ भगाया उस रोल में।
सॉरी यार, जो भी नूरा के फैन है मैं इतना ही बोलूंगा कि नोरा फतेही इस तरह के रोल में बिल्कुल भी सुटेबल नहीं है। मतलब भारत माता की, मतलब उसको ठीक तरह से हिंदी बोलने नहीं आती, उसको जो एक्सेंट आप लोग इस मूवी में देखोगे तो आपको लिटरली हंसी आएगी, या तो फिर आप लोग रोओगे, या तो फिर आपका मन करेगा कि स्क्रीन ही तोड़ दो। Nora Fatehi is a worst cast ever. अगर आप लोग वॉर मूवी के बारे में सोचो, इतनी सारी वॉर मूवीज बनी है, तो उसमें अगर कोई वर्स्ट कास्ट भी होगा ना तो सबसे वर्स्ट होगी नोरा फतेही। और जो चीज़ में वो बेटर है वो चीज़ आपको मूवी में देखने को ही नहीं मिलेगी, यानी उसका आइटम सॉन्ग देखने को नहीं मिलेगा। शायद जब ट्रेलर रिलीज हुआ था तो ट्रेलर के बाद जो एक बैकलैश मिला था ना इस पर्टिकुलर मूवी के ट्रेलर को लेकर, तो शायद इस वजह से नूरा के आइटम सॉन्ग हटा दिए। मतलब मूवी में जो मैक्सिमम सॉन्ग्स थे वो आपको देखने ही नहीं मिलेंगे। और लिटरली जो चीज़ नूरा की हम लोग देखना चाहते वो चीज़ नहीं देखने को मिली, और जो नहीं देखना चाहते वो देखने को मिला, उससे इतना गुस्सा आ रहा था मैं क्या बोलूँ। और Ajay Devgn की बात करूँ तो यार Ajay Devgn के रोल में भी वो दम, वो जो एक मजा आता था ना, वो रोल यहाँ पर नजर नहीं आया। और सोनाक्षी सिन्हा को तो भाई क्यों मूवी में लेते हैं मुझे तो आज तक समझ में नहीं आया। यकीन मानो ग्लैमर के लिए भी अगर उसको लेते तो स्टार्टिंग में अच्छा लगता था, लेकिन अब ग्लैमरस भी कुछ नहीं लगता है। मूवी में अगर कैरेक्टर डेवलपमेंट की बात करूँ तो भाई no character development, seriously no character development. बस कैरेक्टर आ रहे हैं, मर रहे हैं, खत्म हो रहे हैं, उनके इमोशनल जो पीछे जो स्टोरी है, किसी से कुछ हमको लेना देना पड़ता ही नहीं। मतलब वो लोग ने कुछ ऐसा बताया नहीं, कहीं थोड़ा बहुत कनेक्शन बना पाए, ऐसा कुछ भी नहीं होता है भाई। चीज वाकई में रियल में हुई थी 1971, उसको इतना मिर्च मसाला लगा के बताया। हालांकि निर्माताओं ने स्टार्टिंग में ही बता दिया कि ये, ये लोगों ने एक लिबर्टी ली है, फिक्शनल लिबर्टी ली है चीजों को दिखाने के लिए, लेकिन इतना। और क्लाइमेक्स में जो चीज हुई ना, वो मैं यहाँ पर स्पॉइलर नहीं हूँ, आपको बताता हूँ कि भाई वो एयरक्राफ्ट लोग उतारते हैं और आगे जीप रहती है, वो चीज़ रियल में हुई थी। बट ये एक ऐसा इंसिडेंट था जो रियल में हुआ था, बट ये उस वक्त नहीं हुआ था। तो उस चीज़ को लेकर ये लोग ने क्लाइमैक्स में डाल दी है, जो कि यार कसम से लोगों को एक लिमिट तक चीज़ें दिखाओ यार, ऐसी भी मत बताओ कि देख के लगे कि मतलब क्या कर रहे हो तुम। सिनेमेटोग्राफी की बात करो तो भाई जिस लेवल का यहाँ पर वीएफएक्स यूज किया ना, कहीं कहीं पे अच्छा लगा, कहीं कहीं पे एकदम बचकाने लगे, मतलब सीरियसली। हाँ, और हद तो तब हो गई जब Ajay Devgn भाई वो बड़ी सी टैंक होती है उससे ना पाकिस्तानी के जो विमान होते हैं उसको उड़ा रहे हैं, और वो विमान को उड़ाते जरूर है, लेकिन वो विमान कहाँ गिरते पता है? Bhuj के एयरबेस पे गिरते हैं। और हमारी इंडिया की जो प्रॉपर्टी है, चाहे वो उनके शेल्टर्स हो या घर हो, भाई उनके ही जहाज हो, उन्हीं पर आके गिर रहे हैं। तो भाई क्या मतलब है उनको उड़ाने का, जब तुम उड़ा के जब प्लेन गिर रहे तो अपने ही प्रॉपर्टी को डैमेज कर रहे हो, तो मतलब कौन है वीएफएक्स आर्टिस्ट, किसने वो सारी चीजें डिजाइन की, बड़ा सीपी होगा। बीजीएम अच्छा है, कहीं कहीं पे ओवर the top जाता है, लेकिन ठीक ठाक है। सॉन्ग्स एक से बढ़कर एक वाहियात है। अच्छा वो लोगों ने काफी हद तक सॉन्ग्स को निकाल दिया, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि एक भी सॉन्ग इसके अच्छे हो गए। डायरेक्शन बहुत ही पैथेटिक है, ऐसा लगता है कि भाई ये मूवी एटीज़ की है, नाइन्टीज़ की नहीं बोलूँगा, क्योंकि नाइन्टीज़ में हमने बॉर्डर मूवी देखी थी भाई, ये बॉर्डर के भाई दूर दूर तक नहीं है।
और अगर एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करूँ तो भाई सभी एक्टर ने यहाँ पर डिसेंट रोल किया। मुझे शरद केलकर से बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन शरद केलकर का जो रोल है भाई बहुत ही कम है, एकदम उसका स्क्रीन टाइम दिया ही नहीं है। और एक चीज़ और याद है कि शरद केलकर यहाँ पर इंडियन आर्मी के जवान का रोल कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ वो एक बॉक्सर भी रह चुके हैं, मतलब इस मूवी में बताया। तो यहाँ पर एक चीज़ जो बताई है वो मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आया कि इन्होंने पाकिस्तानी बॉक्सर के जबड़े उखाड़ दिए, लेकिन इन्होंने शादी की एक मुस्लिम लड़की के साथ। ये ये डायलॉग का कहीं से भी सेंस नहीं बनता। मतलब उसने पाकिस्तानी मुक्केबाज का जबड़ा तोड़ दिया, लेकिन उसने एक मुस्लिम लड़की से शादी किया। तो क्या भाई हिंदुस्तानी जो मुस्लिम है वो मतलब इंसान नहीं है क्या? वो लोग पाकिस्तानी है? तुम्हारे कहने का मतलब क्या था वो डायलॉग में मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। डायलॉग की बात हुई है तो मूवी में आपको काफी चीजें डायलॉग देखने को मिलते हैं, काफी ऐसे डायलॉग देखने को मिलते हैं जो काफी सेंसलेस है, एकदम अजीब से डायलॉग है, मतलब कोई भी डायलॉग में आपको डम नहीं लगेगा। बस डायलॉग था उन्होंने लिखा और एक्टर्स ने पढ़ दिए। डायरेक्शन की बात करो तो भाई मूवी एक फ्लो में नहीं है, मतलब जो डायरेक्टर बताना चाह रहे थे उन्होंने कुछ अलग तरीके से चीजें बताई है जो ऑडियंस को मतलब बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगी। और ये उस कैटेगरी में आ जाएगी कि हमारे Bollywood में जो वॉर से रिलेटेड मूवी बनी है तो जो सबसे वर्स्ट वाली लिस्ट होगी ना, तो उस लिस्ट में Bhuj pride of India को भी डाल दो। तो मेरे हिसाब से ये एक घंटे तिरपन मिनट का सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट है। सॉरी बहुत ज़्यादा हार्श रिव्यू कर दिया, लेकिन सच बता रहा हूँ, जब हम लोग एक दिन पहले ही शेरशाह ऐसी मूवी देखे जो अगेन रियल इंसिडेंट पे बेस्ड है, वाकई में ये सारी चीज़ें हो चुकी है और इतना रियलिटी बेस में उसमें बताया है, तो दूसरी तरफ हम लोग Bhuj pride of India को देखो तो फिर बहुत ही अफसोस और बहुत ही डिसअपॉइंटमेंट होती है। तो आप लोग को देखना तो देखो, पेरेंटल गाइडेंस में इतना ही बोलूंगा, मूवी में कुछ अश्लील सीन्स नहीं है, वायलेंस है, तो अगर आप लोग देखते हो देखो। मैं इस पर्टिकुलर मूवी को रेटिंग दूंगा 4.5 आउट ऑफ 10। 4.5 भी मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि संजू बाबा का जो क्लाइमैक्स में जो एक्शन जो जो मतलब अनरियलिस्टिक चीजें कर रहे थे, जो रियल में मुझे नहीं लगता कि इस तरह से हुआ भी होगा, लेकिन वो जिस तरह से एक्शन कर रहे थे ना भाई, संजू बाबा के लिए 4.5 स्टार। बाकी बस इस वीडियो में इतने, अगर मूवी देखना तो जाके देखो, तुम लोग की मर्जी। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.